जीवन में समृद्ध होना, सफल होना मात्र सपना नहीं है, यह उपहार है आपके मेहनत का, संघर्ष का। लेकिन कभी-कभी यह ख्याल आना भी स्वाभाविक है कि मुझे वो सब नहीं मिला जिसका मैं हकदार हूँ। पेट तो आपका बचपन में भी भरता था जब आप कुछ काम नहीं करते थे। जीवन में अचानक आई रुकावटें, बाधाएं, परेशानियां हमारे संतुलन को बिगाड़ देती है। जीवन नीरस, अभावग्रस्त, दीन लगने लगता है। निर्णय शक्ति क्षीण लगने लगती है। जब सभी कहते हैं कि हम भी परमात्मा के अंश हैं, ईश्वर की संतान हैं, तो ये अभाव क्यों? यदि आप भी ईश्वर के संतान हैं तो याचना नहीं, अधिकार है आपका समृद्धिशाली होना। हमारे शास्त्र वेद पुराण भरे पड़े हैं इस खजाने तक आपको पहुंचाने के लिए। कहा जाता है दीपावली पर्व चातुर्मास में आने वाला पर्व है और भगवान विष्णु जो लक्ष्मी को नियंत्रित करते हैं वे निंद्रा में रहते हैं। इसलिए चतुरा लक्ष्मी को बुद्धि विवेक से कोई वश में कर सकता है तो वे हैं प्रथम पूजन विनायक। इसीलिए दीपावली पर लक्ष्मी विनायक की पूजा करने की परंपरा है। दीपावली पर्व एक ऐसा प्रकाश पर्व है जो थोड़े से प्रयास, विश्वास व श्रद्धा के साथ मां लक्ष्मी को आमंत्रित करता है हमें समृद्धिशाली बनाने के लिए। इस लक्ष्मी विनायक कलश में संकलित की गई है 21 प्रकार की विलक्षण सामग्रियों को मंत्र जाप अनुष्ठान प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित श्रीमाली जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा। इस कलश के निर्माण करने का उद्देश्य यही है कि आपको धन और बुद्धि दोनों की प्राप्ति हो और पूर्ण हो आपकी समस्त मनोकामनाएं, रिद्धि सिद्धि शुभ लाभ सहित अक्षय लक्ष्मी का भंडार।
हिम्मत से हारना और हिम्मत हारना, ये तो बहुत अलग बातें हैं। या तो ये चरित्र बना देंगी या तो फिर अस्तित्व ही मिटा देंगी। देश विदेश से देख रहे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूं Mohit Kamal Shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर और आज का राशिफल यानी कि 9 अक्टूबर के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है।
शुरुआत करते हैं सबसे पहले आज के पंचांग से। तो तारीख 9 अक्टूबर 2024 है और दिन बुधवार का है। और विशेष उपाय में आज मैं आपको बता रहा हूं, नवरात्र में दौलत और शोहरत पाने के लिए राशि अनुसार माता दुर्गा की पूजा उपासना कैसे करनी चाहिए। बात करें पंचांग की तो संवत 2081 का अश्विन शुक्ल पक्ष चल रहा है, षष्ठी तिथि रहेगी और दोपहर के बारह बजकर के चौदह मिनट तक, जिसके पश्चात सप्तमी तिथि आरंभ होगी। मूला नक्षत्र रहेगा और धनु राशि में चंद्रमा आज के दिन प्रवेश कर चुके हैं। राहु काल का समय दोपहर के 12 बजे से लेकर 1:30 बजे तक है और शुभ चौकड़िया मुहूर्त वहीं पर आपको आज के दिन दो बार मिलेगा। सबसे पहले सुबह के छह बज के सैंतीस मिनट से नौ बज के सैंतीस मिनट तक और फिर से शाम को पाँच बजकर के सात मिनट से छह बज के सैंतीस मिनट तक। पूर्व और दक्षिण दिशा में शुभ यात्राएं साबित होंगी तो उत्तर दिशा में दिशाशूल दोष लग रहा है, जिस कारण से आपको तिल खाकर के ही अपनी यात्रा उत्तर दिशा की तरफ आरंभ करनी चाहिए। फिर बात होती है सूर्योदयकालीन कुंडली में शुभ ग्रह योगों की। तो आज के दिन आश्रय योग, संख्या दाम योग, भद्र योग, केंद्रुम योग, कलद्रुम योग, वसुमती योग, अधम योग, चंद्रमंगल योग और भारती योग का साथ मिलने वाला है। जैसे कि आपको मालूम ही है कि नवरात्रि चल रही है, तो ऐसे में 3 अक्टूबर से लेकर के 12 अक्टूबर विजयदशमी तक लगातार आपके लिए कवच का निर्माण किया जा रहा है। जो भी आपकी समस्या हो या कामना पूर्ति हो, उसके लिए अलग-अलग कवच का निर्माण होता है। और स्क्रीन पे जो आप ये नंबर्स देख रहे हैं, इन नंबर्स पे संपर्क करके आप अपनी समस्या बता सकते हैं, अपनी समस्या अनुसार समाधान प्राप्त कर सकते हैं। मेरे टीम मेंबर्स तो आपकी सहायता करेंगे ही, वहीं पर अगर आप अपनी जन्म कुंडली अनुसार डिटेल्स चाहते हैं कि जो समस्या है उसके अनुरूप मैं क्या कवच धारण कर सकता हूं, तो उसके लिए भी इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे आपको मैसेज करना है। बस मैसेज के सबसे ऊपर लिखना होगा फॉर मोहित श्रीमाली और उसके साथ में date of birth, time of birth, place of birth और उसके साथ में अपना एक सवाल जो आपकी समस्या हो। अब इस बात का ध्यान दीजिएगा कि समस्या स्पेसिफिक भेजिएगा, ऐसा नहीं कि आने वाले 10 साल कैसे हैं, कंप्लीट कुंडली विश्लेषण नहीं कर रहा हूं, ये मैं निःशुल्क परामर्श आपको दे रहा हूं। और उसके लिए इस बात का ध्यान दीजिएगा कि ये सेवा जो है पहले काफी समय से दे रहे हैं और ऐसे में कई लोग एक ही नंबर से अपने अलग-अलग सवाल पूछ लेते हैं, अलग-अलग नंबरों से एक ही कुंडली भेज करके अपना सवाल पूछते रहते हैं। ऐसे में किसी और के हक का जो सवाल हो सकता था, किसी और की जहां पर मदद हो सकती थी, वहां पर आप किसी और के लिए खराब कर रहे हैं। इस बात का अवश्य ध्यान दीजिएगा। अपना एक सवाल जो मैं आपको निःशुल्क दे रहा हूं उसका हक आपके पास अवश्य होगा, पर अलग-अलग नंबरों से एक ही कुंडली पर बार-बार चर्चाएं करना ये सही नहीं है। और दूसरा, जब आपको समय दिया गया है, आपको ये अपॉर्चुनिटी दी गई है, तो इस अपॉर्चुनिटी का गलत इस्तेमाल मत कीजिए। कई लोग अपने अनेकों सवाल एक साथ में भेज देते हैं, जब उत्तर दिया जाता है तो कहते हैं कि आपने एक का दिया है, बाकी सबका क्या करें।
आप अगर करना नहीं चाहते तो आप कहते क्यों हैं? इन बातों का ध्यान रखिए कि एक बड़ा रजिस्टर लगभग 600 पेजेस का, ऐसे अभी तक कितने ही रजिस्टर्स मैंने फ्री कंसल्टेशंस में सभी को दे दिए हैं, यानी कि हर रोज कितने ही लोगों की कंसल्टेशन कर रहा हूं। ऐसे में कुछ समय भी लगता है, खुद भी व्यस्त होते हैं, घर परिवार भी है, काम भी है, आप सभी के निःशुल्क परामर्श भी हैं, तो वहीं पर पेड कंसल्टेंसीज भी चल रही हैं। कुछ समय लग सकता है, पर आपका जवाब आपको अवश्य मिलेगा, ये मैं आपको गारंटी करता हूं। अब यहां पर कुछ विशेष कवच की आपको जानकारी दे रहा हूं ताकि आप स्वयं अपनी समस्या को समझते हुए कवच धारण कर सकें। हम सभी लक्ष्मी प्राप्ति तो चाहते हैं, पर साथ ही अच्छे संस्कार भी चाहते हैं। पुणे का केस आपको मालूम ही होगा, जो पोर्शा का था, उसके अलावा इससे पहले कर्नाटक का, इससे बाद में मुंबई का। जहां लक्ष्मी की नारायण के साथ में आगमन होता है, वहां लक्ष्मी सात्विक होती है और नीतिपूर्ण उपार्जित होती है। वो लक्ष्मी चीरकाल तक स्थायी रहती है, क्योंकि नारायण में ही ऐसे गुण हैं जो चंचला लक्ष्मी को बांध करके रख सकते हैं। अब ज्योतिष अनुसार भी भगवान विष्णु बृहस्पति ग्रह के लिए पूज्य हैं और बृहस्पति ग्रह गृहस्थ सुख हो, संतान सुख हो, सौभाग्य, समृद्धि, आध्यात्मिक उन्नति के कारक ग्रह हैं। और भौतिक सुख समृद्धि की देवी माता लक्ष्मी, इनको माना जाता है और ये शुक्र ग्रह से संबंधित हैं। सुख सौभाग्य के साथ में भौतिक समृद्धि संपन्न होना अनिवार्य है। इसलिए लक्ष्मी नारायण दोनों की शक्तियों का वर्ण एक साथ करना ही लक्ष्मी नारायण कवच का विशेष अभिप्राय है। फिर बात आती है आकाश में नवग्रहों की। आकाश में नवग्रहों में ही संसार का समस्त रहस्य छुपा है। हर मनुष्य किसी न किसी ग्रह में जन्म लेगा, उसका स्वभाव, उसका व्यवहार उसकी ग्रह के स्वभाव अनुसार प्रभावित रहता है। अब ये ग्रह व्यक्ति के अनुकूल हैं तो वे मनुष्य को सुख और सौभाग्य प्रदान करते हैं, पर अगर ग्रहों के प्रभाव अनिष्टकारी हैं तो वे मनुष्य को दुर्भाग्य के भंवर में घेर लेते हैं, जिससे कि व्यक्ति विभिन्न प्रकार की समस्याएं हो, बाधाएं हो, इनसे त्रस्त होता है। अब नवग्रह दोष निवारण, ये जो कवच है, इसके प्रभाव से शीघ्र ही विभिन्न ग्रह दोषों से राहत प्राप्त होती है। व्यापार हो या विवाद, सभी जगह नवग्रह दोष निवारण कवच समान रूप से आपके लिए लाभकारी सिद्ध होता है। फिर बात आती है धन कुबेर महाराज की। कहा जाता है the treasurer of the gods. Lakshmi और नवग्रह की कृपा से लक्ष्मी की प्राप्ति तो हो जाती है, लेकिन संचय के बिना, सेविंग के बिना, स्थिर लक्ष्मी के बिना, भागदौड़ का अर्थ क्या है? एक हाथ से कमाया, दूसरे हाथ से गवा दिया, खर्च कर बैठे।
शास्त्रों में लक्ष्मी साधना के साथ साथ में कुबेर की पूजा का वर्णन है। अब कुबेर महाराज कौन है? लक्ष्मी द्वारा प्रदत्त धन वैभव को अनंत काल तक संरक्षित रखने वाले। ऐसा इसलिए है क्योंकि जिस प्रकार जल, वायु और अग्नि के देवता होते हैं, उसी प्रकार धन धान्य के, वैभव के, यश के अधिष्ठाता कुबेर महाराज कहलाते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि देवताओं के कोषाध्यक्ष यानी कि ट्रेजरर हैं कुबेर महाराज। इसलिए जिनको अपनी संपत्ति को, वैभव को पीढ़ियों के लिए संजोना हो, उनके लिए धन कुबेर कवच पहनना अति आवश्यक है। हमेशा याद रखिएगा कि बीता हुआ कल तो नहीं बदल सकते, लेकिन आने वाले कल को बेहतर बनाने का प्रयास, एक सुनहरे कल का अवसर, ये अवश्य आज के दिन आपके हाथों में है। निर्णय मैं आपके विवेक पर छोड़ता हूं। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की और शुरुआत करेंगे मेष राशि से। तो आपके लिए आज की सवेरे नाइन्थ हाउस में चंद्रमा प्रवेश कर चुके हैं, यानी कि धनु राशि में। प्रतियारी तारा का सात और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। सिचुएशन ऐसे समय में 23% सपोर्टिव है और इस सिचुएशन में बेहतरी की अगर बात कही जाए तो 13 तारीख को दोपहर में तीन बजकर के चौवालीस मिनट के पश्चात जब मकर राशि में चंद्रमा आएंगे तो वहां से रिकवरी संभव हो पाएगी, अपने काम में तेजी देखने को मिल पाएगी। पर वहां तक कहीं ना कहीं यह अवश्य देखने को मिल सकता है कि मन अशांत ज्यादा रहेगा। गलत काम की तरफ, गलत लोगों के कंपनी की तरफ, गलत आचरण की तरफ आपका विचार ज़्यादा बढ़ेगा, आपका इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ेगा। ऐसे ही समय में कहीं ना कहीं गैस्ट्रिक प्रॉब्लम से संबंधित परेशानियों से आप ग्रसित ज़्यादा रहने वाले हैं। जो यंगस्टर्स हैं, आप भी इस समय में इस बात का ध्यान दीजिएगा, चाहे वो वायरल फीवर कहा जाए, हल्की फुल्की चोट कही जाए, इससे आपको सामना करना पड़ सकता है। घर के बड़े बुजुर्ग अथॉरिटी अपनी साधने में इस समय में असफल सिद्ध हो सकते हैं। कोशिश बहुत कर रहे हैं डोमिनेट करने की, अपनी कही बात को मनवाने की, घर में शांति लाने की, पर यहां पर संभव नहीं हो पा रहा है और इसके लिए अपने आप को शांत रखना ज्यादा बेहतर रहेगा। काफी जगहों पर अपनी पुत्र संतान से भी मतभेद उभर करके सामने आ सकते हैं। यहां पर नौकरी पेशा इंसान है, आप भी इस बात का ध्यान दीजिएगा कि बार-बार आपको जॉब से निकाल देने की इस समय में धमकी दी जा सकती है बॉसेस के द्वारा, तो इसके लिए सावधान रहिएगा, कान खड़े रहने चाहिए हैं। यहाँ पर धार्मिक तौर पे कोई तीर्थ यात्रा हो या फिर घर परिवार के साथ में शहर के अंदर ही कोई बहुत ही विख्यात मंदिर है तो वहां पर जाने का प्रयास अवश्य हो सकता है, जिससे कि मन शांत हो। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 1। फिर बात करते हैं वृषभ राशि की, तो आपके लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा है, पर यहां पर संपत तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं जो ओवरऑल इस सिचुएशन को आपके लिए 70% सपोर्ट का कर देंगे। पर 70% सपोर्ट से फाइनेंशियल लॉसेस से बच गए, घर परिवार के अंदर कोई परेशानी थी उससे बच गए, पर मानसिक तौर पे और शारीरिक तौर पे ये समय कष्टकारक बन सकता है। स्ट्रेस को लेकर के परेशान हो सकते हैं, पैनिक अटैक है, एंग्जाइटी है, इसका शिकार बन सकते हैं। थोड़ा अपने आप को काम रखने की जरूरत ज्यादा रहेगी।
ऐसे समय में घर से बाहरी लोग जो हैं वो ज़्यादा आपका साथ निभाने वाले हैं, आपको ज़्यादा मोटिवेट करने वाले हैं। ये कहा जाए कैरियर ग्रोथ के अंदर जो हेल्पफुल नेचर है वो घर के बाहर के लोगों का इस समय में ज़्यादा रहेगा। ऐसी ही समय में कहीं ना कहीं छोटा मोटा डर सता सकता है किसी बात के सामने आने का, या फिर ये कहा जाए कोई आपने काम किया है बड़े ही छुपते छुपाते किया है, पर उस काम के वापस रीसर्फेस हो जाना या किसी के द्वारा घर परिवार को पता चल जाना, ये इस समय में परेशानी का कारण एक आपके लिए बन सकता है। यहाँ पे ससुराल पक्ष के साथ में अगर मिलन जुलन हो, या ये कहा जाए कहीं भी मिलने का अगर कोई तरीका बन रहा है, कोई इवेंट हो रहा है जहां पर मिलना ज़रूरी है, तो वहां पर इस बात का ध्यान दीजिएगा। जितना हो सके अपने आप पर काबू रखें, अपने शब्दों पर, अपने मजाक पर। आपकी कोई कही बात बहुत बड़ा विवाद बन सकती है, किसी बड़े विवाद को या ये कहा जाए किसी बड़ी कंट्रोवर्सी को जन्म दे सकती है। बहुत सोच समझ करके इसका इस्तेमाल कीजिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। फिर बात करते हैं मिथुन राशि की। सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी टू डॉट्स हैं, दोनों हाथ घी में है, सिर कढ़ाई में है। इस समय में जिस चीज के अंदर आपने हाथ डाल दिया, मान करके चलिए कि वहां पे फायदा आपको जरूर मिलना है। कॉन्फिडेंस है और कॉन्फिडेंस के साथ में टैलेंट का साथ और है, लक फेवर कर रहा है, सभी पॉजिटिव चीजें जो है वो सभी पॉजिटिव चीजें मिलकर के इस समय में आपके लिए सबसे बेहतरीन सिचुएशन बनाने वाली हैं। ऐसे समय में जो बहुत समय से लॉसेस देख रहे थे, या ये कहा जाए जो स्लोनेस देख रहे थे अपने बिजनेस में, वो फाइनली खत्म होने वाली है, तेजी पकड़ने वाले हो। और आज ही के दिन गुरु भी आपके लिए वक्री हो बैठे हैं। अब इसका प्रभाव क्या पड़ने वाला है आपकी राशि पे, तो उसके लिए राशिफल इस चैनल पर उपलब्ध है, उसको भी जरूर देखिएगा। यहीं पे थोड़ा एग्रेसिव नेचर आपका बन सकता है, अपने काम को लेकर के अपने स्टाफ को काम करवाने के लिए आप थोड़ा एग्रेसिव रवैया भी ना अपनाएंगे। यहीं पे पुत्र संतान के साथ में काफी ज्यादा बेहतर मेलजोल देखने को मिलेगा, सुख सुविधाओं की प्राप्ति भी होगी और जो अपनी इच्छाएं हैं खास तौर पे काम को लेकर के वो यहाँ पर सबसे बेहतरीन देखने को मिल सकती हैं। या ये कहा जाए कि इस समय में अपने काम को बेहतर बनाने के लिए जो भी प्रयास आपके हाथों से हो सकते हैं, चाहे वो कैपिटल इन्वेस्टमेंट करके हो, सही लोगों का साथ समर्थन पाने का हो, तो वो यहाँ पर अवश्य देखने को मिलेगा। यंगस्टर्स भी काफ़ी ज़्यादा खुश रहने वाले हैं, अपनी इच्छाओं के इस समय में पूर्ति अवश्य संभव होगी और ख़ास तौर पे कोई एग्ज़ाम देने वाले थे तो ये समय आपके लिए अब फेवरेबल ज़रूर बनने वाला है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। फिर बात करते हैं कर्क राशि की और आपके लिए सिक्स हाउस में चंद्रमा विराजमान है, आज के दिन प्रवेश कर चुके हैं। अब क्षेम तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में थर्टी फाइव डॉट्स हैं। कंपैरेटिवली कल से बहुत बेहतर सिचुएशन में तो आप आज एंटर कर चुके हैं। अब इसी के साथ में थोड़ा अपने आप के माइंड को काम कीजिए, थोड़ा शांत कीजिए, सोचिए एक बार क्रिएटिवली, खास तौर पे इस समय में सोचने से बहुत अच्छा फायदा मिल सकता है। ऐसे ही समय में जो भी बच्चे एनडीए की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि नेशनल डिफेंस एकेडमी जिसे कहा जाता है, अगर आप इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है।
यहीं पे कोई भी कंपटीशन जहां पर हो, अपने आप को सबसे बेहतरीन प्रूव करने की बात जहां पर हो, वहां पे इस समय में आपका सिक्का चलने वाला है, सफलता मिलने वाली है। लोगों को इस समय में इन्फ्लुएंस करने की ताकत आपके पास में आ रही है, लक का फेवर आपको मिल रहा है। ये समय दोनों हाथ से पैसे कमाने का है, दोनों हाथ से अवसरों को इस समय में यूटिलाइज करने का है। गृहिणी है तो आपको भी कहूंगा, घर के अंदर कोई विवाद चल रहा था तो उससे मुक्ति यहां पर संभव है। यहां पे झुकने की बात नहीं कहूंगा, पर स्पष्ट तौर पे बात करने के लिए अगर आगे बढ़ेंगे तो भी जीत आपको आसानी से मिल सकती है, विवाद से इस समय में राहत मिल सकती है। यही दिन आपको यहाँ फाइनेंशियली भी ग्रोथ देने वाला है, हेल्थ वाइज भी रिकवरी देने वाला है और ख़ास तौर पे अगर किसी का पैसा आपने उधार लिया था तो यहाँ पर क्षमता वापस बन रही है कि उस उधार लिए पैसे को आप चुका पाएँ। अब ये आप पर, आपकी नीयत पर निर्भर करेगा कि क्या आप उस पैसे को चुकाना चाहते हैं या उसको वापस अपने बिजनेस में यूटिलाइज करना चाहते हैं। ये समय ग्रे कलर आपके लिए सबसे ज़्यादा शुभ रहेगा, स्टील ग्रे कलर जिसे हम कहते हैं, और शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं सिंह राशि की और आपके लिए इस समय में फिफ्थ हाउस में चंद्रमा विराजमान है। विपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन इस समय में आपके लिए सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखिएगा 23% सपोर्टिव है। अब ऐसे समय में किसी के एक्सपायर होने की खबर हो, कहना नहीं चाहिए है, पर कोई दूर का रिश्तेदार है, कोई फ्रेंड सर्कल में कोई है, तो इन किसी की ऐसी खबर खास तौर पे इस समय में आपकी झंझोड़ के रख सकती है। इमोशनली वल्नरेबल आपको ज़्यादा बना सकती है। इस बात का ध्यान अवश्य दीजिएगा। आपको आपके काम से भटकना पड़ सकता है या ये कहा जाए मन और मस्तिष्क पे इस समय में काबू नहीं रह पाएगा। काम करना बहुत चाहते हैं, मेहनत करने के लिए तैयार हैं, पर परिस्थिति कुछ ऐसी है कि अपने आप को कहीं और व्यस्त करना जरूरी होगा। ऐसे समय में इस बात का ध्यान दीजिएगा। काफी लोग खुरद खुरद के आपसे बात निकलवाने की प्रयास कर सकते हैं, वहां पर चालाकी चतुराई का इस्तेमाल करना जरूरी होगा। ऐसे ही समय में संतान पक्ष से भी कोई ना कोई तौर पे परेशानी होना, खर्च बहुत ज़्यादा हो जाना, ये सामने आ सकता है, जिसको लेके फ्रस्ट्रेशन फैक्टर आपका बढ़ जाएगा। घर परिवार वालों पर इस समय में कहा जाए तानाशाही चलाने की जो ताकत होती है, ये कहा जाए ये जो मानसिकता है, ये खास तौर पे आपको औंधे मुंह गिरा सकती है। आप बहुत ज़्यादा इस समय में डोमिनेट करने का प्रयास करें तो और घर परिवार वाले इस एटीट्यूड को, इस बर्ताव को कतई ही मंजूर नहीं करेंगे, जिस कारण से आपको ही यहाँ पर अपने आप को बदलना पड़ सकता है। कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई भी रिस्क उठाना चाहते हैं तो सख्त तौर पे कहूँगा ये समय आपके लिए फेवरेबल नहीं है। ऐसी गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा, बहुत बड़ा नुकसान स्वयं अपने आप पर लेकर के आप आगे बढ़ सकते हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं कन्या राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं इस समय में फोर्थ हाउस में। अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन इस समय में 67% सपोर्टिव है।
दिन काफ़ी बेहतर बोल सकते हैं, या ये कहा जाए मेंटली अगर अपने आप को प्रिपेयर्ड रख सकें, अपने आप को ऑर्गेनाइज रख सकें तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। छोटा सा काम कीजिएगा इस समय में, जो भी आपको रिस्पॉन्स देना है फेस टू फेस देना सबसे बेहतर है। टेक्स्ट मैसेज करके दे देते हैं, मेल पे कुछ लिख करके भेज देते हैं, इससे परहेज कीजिएगा। खास तौर पे जो इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन है, जो नॉर्मल कम्युनिकेशन है, वो जिस तरीके से चलता है उसको चलने दीजिएगा। जहां पर भी पैसों की बात होती है वहां पर बहुत ही ज़्यादा एक्टिवली सोचने की ज़रूरत है कि क्या ये डिसीजन अभी लेना आपके लिए मुनाफे का है या फिर इसके अंदर डिलेड ग्रेटिफिकेशन देखने को मिलेगा। ऐसे समय में री इन्वेस्ट करने से बचना है। जो पैसा है लिक्विडेट हुआ हुआ है उसको एक बार के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं वहाँ पर आपको इस्तेमाल करना चाहिए। ये समय घर परिवार के अंदर काफ़ी बातों में विवाद भी छेड़ेगा। ये कहा जाए आपके हर इस समय में डिसीजन के ऊपर उंगली उठाने पे लोगों को हिम्मत भी देगा, कहीं ना कहीं लोक निंदा का शिकार भी बना बैठेगा। एक बात का ध्यान अवश्य दीजिएगा, चाहे यंगस्टर्स हैं, नौकरी पेशा हैं, व्यापारी हैं, इस समय में दूसरों की ओपिनियन से आप अपने आप को मत बदलिएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा इस समय में यही देखने को मिलेगा लोग टॉर्चर करके, उंगली उठा करके आपको आपके रास्ते से भटकाने का प्रयास कर बैठेंगे। अब यहाँ पर क्रीम कलर का अगर उपयोग करते हैं तो आपके लिए शुभ साबित होगा और शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। फिर बात करते हैं तुला राशि की, और आपके लिए थर्ड हाउस में चंद्रमा है, संपत तारा का सात, अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन ये 100% पॉजिटिव है और ये समय इन्वेस्टमेंट्स के तौर पे बहुत शानदार है। आपको रिस्क उठाने के लिए यहाँ पे हिम्मत देने वाला है, मोटिवेशन फैक्टर बहुत अच्छा है, कॉन्फिडेंस भी दे रहा है। ये समय जिसको हम कहते हैं कि दिमाग बहुत तेज़ी से चलता है, बहुत एनालिटिकल चलते हैं, तो वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसी के कारण ये भी कहेंगे समाज के अंदर मान सम्मान की प्राप्ति भी आसानी से संभव है। जो भी काम करेंगे वहां पर इस समय में एम्पलीफिकेशन ज़्यादा देखने को मिलेगा कि छोटा सा काम किया था पर लोगों ने बखान इतना कर दिया है, इतनी चर्चाएं कर ली है कि वो छोटा सा काम भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिखना शुरू कर दिया है। वो इस समय में आपको देखने को मिल सकता है। थोड़ा सा पेशेंस बना करके चलना है। जो वेव मिली है उस वेव को ड्राइव कीजिए, आपको बहुत फ़ायदा यहाँ पर देखने का मौका मिलेगा। और ये सिचुएशन लगातार आपके लिए बनी रहेगी जब तक मकर राशि में चंद्रमा नहीं आएगा, जो 11 तारीख को दोपहर में आना है, तो वहां तक जैसे संभव हो सकता है पैसा कमाना है, कोई डील साइन करनी है, फॉरेन रिलेटेड इन्वेस्टमेंट्स कोई हैं, तो उन सभी से आपको साथ अवश्य मिलेगा। लक फैक्टर शानदार तरीके से काम करेगा। यंगस्टर्स हैं तो यंगस्टर्स को भी यही कहूँगा, ये समय सोचने का नहीं है, कूदने का है। अपनी मेहनत जो की है उसको इस समय में टेस्ट करने का है। कूदिए पानी में और अपने आप के टैलेंट को इस समय में देखिए कि आप कितने पानी में हैं। कई लोगों की आदत होती है सोचते बहुत बड़ा है, करते बहुत छोटा है। यहाँ पर आपकी परेशानी यह है कि आप सोचते बहुत छोटा हैं और करने पर जब आते हैं तो कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कर बैठते हैं। शुभ रंग रहेगा आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री।
फिर बात करते हैं वृश्चिक राशि की। सेकेंड हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन इस समय में 23% सपोर्टिव है और इस बात का ध्यान रखना है, dissatisfaction, disrespect, low self esteem, इन सभी का सामना करना पड़ सकता है। सोचा बहुत बड़ा था पर कर नहीं पा रहे, लोग साथ नहीं निभा रहे, लोगों से जब मदद मांगने जाते हैं तो विवाद पहले हो जाते हैं, लालच प्रवृत्ति हावी रहती है, गलत डिसीजन मेकिंग हो रही है, चाह करके भी यहाँ पर अपने आप को बेहतर पोजीशन में नहीं ला पा रहे हैं, लोग इस काम को मुमकिन होने नहीं दे पा रहे। ये यहाँ पर सबसे बड़ी शिकायत रहने वाली है। इस समय में सपोर्ट फैक्टर बहुत कम है। एक बात का ध्यान दीजिएगा, ऐसे समय में हाथ पे हाथ धरे बैठने को नहीं कह रहा हूँ, पर यह ज़रूर कह रहा हूँ जो हाथ में काम है उसको स्टेडिली आगे बढ़ा लीजिएगा। नए काम हैं, नए तरीके हैं, नए तौर तरीके, इनको इस समय में आजमाने की गलती मत कीजिएगा, ऑन द मुँह गिरना पड़ सकता है। यहीं पे घर परिवार के अंदर भी छोटी-छोटी बातों को लेकर के आपकी तुनक मिजाजी है वो आप पर हावी हो सकती है, आपके लिए गलत प्रूव हो सकती है। घर की जो महिलाएं हैं खास तौर पे उनके लिए इस समय में आपकी जो धारणा है या फिर जो आपके शब्द हैं वो काफ़ी ज़्यादा आपके लिए परेशानी खड़ी कर सकते हैं। इस बात का ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर अपने काम से काम रखें और कोशिश यही कीजिए कि इस दिन को कैसे गुजारा जा सकता है, इस पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत पड़ने वाली है। ऐसे समय में महिलाएं खासतौर पे इस बात का ध्यान दीजिएगा, हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स अपनी और अपनी संतान की इस समय में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विषय बन सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट फैमिली के डिस्कशन का बन सकता है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। फिर बात करते हैं धनु राशि की और आपके लिए राशि भाव से चंद्रमा आ चुके हैं फर्स्ट हाउस में। वध तारा का सात अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन इस समय में आपके लिए बन रही है 70% पॉजिटिविटी की। अब इस समय में इस बात का ध्यान बस एक दीजिएगा, बिना पूछे कमिटमेंट मत दीजिएगा, इतना सा ध्यान रखना है। जहां पर टाल करके गोलमोल शब्दों का इस्तेमाल करके आगे बढ़ा जाए वो ज्यादा बेहतर है। इस समय में क्लियर कट कमिटमेंट देने से बचना होगा, बस इतना सा काम कर लीजिएगा, बाकी आपके लिए दिन शानदार है ये। चाहे पैसा कमाने की बात हो, इन्वेस्टमेंट्स की यहाँ पे बात हो, लग्जरी आइटम्स की प्राप्ति हो, सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ एस्टीम के अंदर वृद्धि हो, ये यहाँ पर देखने को मिलेगी। समाज के अंदर मान सम्मान की प्राप्ति होगी, वाहन का सुख मिल सकता है। खासतौर पे ये भी कहूंगा, नवरात्रि चल रही है तो अगर खासतौर पे आप कोई गाड़ी लेने की प्लानिंग कर रहे थे तो आज के दिन गाड़ी के लिए आपको कॉल आ सकता है कि आपकी गाड़ी शोरूम पर पहुंच चुकी है। ये समय सांसारिक सुख सुविधाओं में वृद्धि देगा, घर परिवार की इच्छाओं को भी पूरा अवश्य करेगा। इस समय में अगर कोई बड़ी डील हासिल करना चाहते हो, बहुत समय से प्रयास कर रहे थे, तो आज के दिन उस जगह पर जाकर के टपक जाइए। जो भी क्लाइंट है, जो भी ऑफिस है कि सर क्या हुआ, कब ये काम पूरा हो सकता है, कोशिश करते हैं आज ही के दिन इसको हम कर पाएं। नवरात्रि चल रही है, शुभ समय है, इसमें किसी भी तरीके से आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। देखेंगे आप कि आपका काम बड़ी आसानी से हो सकेगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन।
फिर बात करते हैं मकर राशि की। ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा प्रवेश कर चुके हैं। मित्र तारा का साथ अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं, 67% सपोर्ट दे रहे हैं, पर ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है, इस बात का अवश्य ध्यान दीजिएगा। हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स इस समय में देखने को मिल सकती हैं। इस समय में वायरल फीवर हो या कोई ना कोई इनबॉर्न डिजीज, जिसे हम कहते हैं कि मलेरिया हो गया, डेंगू हो गया, चिकनगुनिया हो गया, जो भी ये डिजीजेस होती हैं, इनके कारण परेशान होना पड़ सकता है। सर्दी जुकाम के कारण परेशान होना पड़ सकता है। जोड़ों में दर्द इस समय में ज़्यादा देखने को मिल सकता है। वहीं पर आलस, थकान एक तरफ आपको पीछे खींच रही है और मानसिक तौर पे वर्कलोड परेशान अलग कर रहा है। ये समय चीज़ों को हैंडल करने का है, ऑर्गेनाइज करने का है, चाहे कैसी भी सिचुएशन क्यों ना सामने आए। नेगेटिव को ज़्यादा सुन लिया होगा, पर रुक जाइए, ये इस दिन की पूरी डेफिनेशन नहीं है। इस समय में खास तौर पे ये कहूँगा, व्यापारी वर्ग जो है, अगर कोशिश की जाए अपने इस समय में स्टाफ को सही तरीके से हैंडल कर लिया जाए, अपनी टीम को इस समय में गाइड कर दिया जाए, तो आपके ना होने पर भी आपकी टीम आपसे बेहतर काम करके आपको प्रदर्शन दिखा सकती है, आपको मुनाफा पहुंचा सकती है। यात्रा करने से अवश्य परहेज करने को कहूँगा और हेल्थ का ध्यान रखने को भी कहूँगा। महिलाएं खासतौर पे जो हैं हाउस वाइफ्स हैं, इस समय में इस बात का ध्यान दीजिएगा, कोई भी बात होती है उसको लेट गो करने की यहाँ पे आपको कोशिश करनी होगी। आसपास के लोग जो बातें कर रहे हैं, चर्चाएं कर रहे हैं, उसको सुन करके भी अनसुना करने की जरूरत पड़ेगी। यंगस्टर्स हैं तो यंगस्टर्स को ये कहूँगा कि इस समय में कोई बड़ा एग्जाम है, अगर उसको डीले किया जा सकता है तो ज़्यादा बेहतर है। सपोर्टिंग फैक्टर है, पर मेंटली कंफ्यूज्ड हो, चाह करके भी उस एग्जाम में जो प्रदर्शन देने का प्रयास कर रहे थे वो कर नहीं पाओगे। बाद में जाकर के कहोगे कि इतना परसेंट आपने कहा था पॉजिटिव है, सपोर्ट है, पर उसके बाद में मेरा हुआ नहीं। तो ट्वेल्थ हाउस के चंद्रमा के अंदर मेंटली कंफ्यूज्ड होकर के खुद के पैरों पर कुल्हाड़ी मार बैठोगे। यहाँ पर क्रीम कलर यानी जिसे हम कहते हैं दूधिया सफेद, इस रंग का इस्तेमाल अवश्य कीजिएगा और शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। फिर बात करते हैं कुंभ राशि की, और आपके लिए राशि भाव से इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा प्रवेश कर चुके हैं। मित्र तारा का साथ अष्टक वर्ग में थर्टी फाइव डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है। कंपटीशन है, परेशान कर रहे थे, आगे नहीं बढ़ने दे रहे थे, कोई भी क्लाइंट आता है उसको भ्रमित कर देते थे, परेशानियां बहुत थी। अब एक्शन ले लीजिए, सोचिए मत, आगे बढ़िए, जो करना चाहते थे वो कर दीजिए। आपको यहाँ पर हंड्रेड परसेंट सपोर्ट मिल रहा है, आपके अपने आप जो एनिमीज हैं, आपकी कंपटीशन है, वो पीछे हट जाएंगे। यात्रा करने के लिए बाहर निकलना चाहते हैं, कमाई के लिए बाहर निकलना चाहते हैं, कोई बड़ा प्रोजेक्ट है जिसको पाने के लिए बाहर निकलना चाहते हैं, यात्रा शुरू कर दीजिए, आपको फायदा मिलने वाला है। यहीं पर अटका हुआ पैसा था, किसी दोस्त को दिया है, किसी रिश्तेदार को दिया है, बहुत समय से मांग रहे हैं, नहीं दे रहा, बहुत प्रेम से बात कर लिए, नहीं हुआ काम। अब इस समय में प्रेशर बना करके देखिए, आसपास के लोगों को कॉल करके देखिए, आपका पैसा शाम तक में आपके पास में पहुंच जाएगा। ऐसे ही समय में खास तौर पे जो इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, चाहे शेयर मार्केट के हो, कमोडिटी मार्केट में हो, फॉरेन एक्सचेंज में हो, क्रिप्टोज में हो, यहाँ पर कोई ना कोई ऐसी टिप की आपको प्राप्ति हो सकती है जिसके कारण काम बहुत तेजी से आगे बढ़ जाए। यहीं पे घर के यंगस्टर्स जो हैं, ओवरऑल हैप्पीनेस घर में देखने को मिल रही है और ये हैप्पीनेस आपकी लाइफ में भी एंटर करने वाली है। जो घर परिवार को आपको लेकर के चिंताएं थी, उसका समाधान इस समय में कोई ना कोई बाहरी इंसान लेकर के पहुंच सकता है। ध्यान दीजिएगा, किसी भी बात को इस समय में वेस्ट मत समझिएगा। कोई भी एडवाइस है उसको ध्यान से सुनिएगा। शुभ रंग रहेगा आपके लिए डार्क ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। फिर बात करते हैं मीन राशि की और आपके लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ है। अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं, 75% यहां पर आपको पॉजिटिविटी मिल रही है। अब ऐसे समय में कुछ चीजें मन के मुताबिक नहीं होंगी, चाहे वो अपने बॉस का चेंज होना कहें, अपनी ऑफिस में पोजीशन चेंज होना कहें, या फिर जो डेस्क होती है डेस्क चेंज हो जाना, कोई भी तरीके से क्लाइंट्स या अपने अंदर की टीम चेंज हो जाती है, इन चीज़ों को लेकर के परेशान हो रहे थे, मत होइए। आपके बेटरमेंट के लिए ये चेंजेस इस समय में आपको देखने को मिल रहे हैं। अपने आप को इस चेंज के साथ में मॉडिफाई कर लीजिए, आपको वहाँ पर जल्दी से जल्दी फास्ट पेस्ड ग्रोथ देखने को मिल सकती है। और ये लगातार सिचुएशन जो है ये तेरह तारीख की दोपहर तक बनी हुई है। ये तेरह तारीख तक जो प्रयास करोगे वहाँ पे सफलता मिल सकती है। बस थोड़ा सा पेशेंस रख करके अपनी वाणी को बेहतर बनाने का प्रयास करना है। ऐसे समय में एक बात का और ध्यान दीजिएगा, प्रॉपर्टी से रिलेटेड, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड खास तौर पे यहाँ पे अच्छा फायदा आपको कमाने का मौका मिल सकता है। कोई प्रॉपर्टी बेचना चाहते थे, बहुत समय से इंतजार कर रहे थे, नहीं बिक पा रही थी, अब यहाँ पर सही इंसान का चयन या ये कहा जाए सामने पड़ना देखने को मिल सकता है। जहाँ पे लोग भटका देते थे क्लाइंट्स को, वहीं पर एक ऐसा क्लाइंट जो डायरेक्टली मिल जाए, जो आप पर विश्वास करे, उसकी यहाँ पर प्राप्ति हो सकती है, जो आपका अटका काम निकाल देगा। यहीं पे रोमांस और रोमांच अपनी लाइफ में बढ़ता हुआ नजर आएगा। दाम्पत्य जीवन और पारिवारिक जीवन जिससे सुधरने वाला है, खुद भी मेंटली स्ट्रेस फ्री होने वाले हैं। ये समय जो बहुत समय से फाइनेंशियल क्रंच को लेकर के, फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी को लेकर परेशान हो रहे थे, फाइनली स्टेबिलिटी कुछ हद तक अब वापस आपकी लाइफ में एंटर करने वाली है। शुभ रंग रहेगा आपके लिए प्योर व्हाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। विशेष उपाय की शुरुआत करने से पहले दीपावली की बात करते हैं, लक्ष्मी जी की बात करते हैं। विघ्न निवारण के लिए, शुभ लाभ के लिए, रिद्धि सिद्धि के लिए गणपति महाराज सुप्रसिद्ध हैं और माता लक्ष्मी हर व्यक्ति के संपूर्ण जीवन की आराध्या है, संसार का आधार है। और माता लक्ष्मी की कृपा से धन हो, यौवन हो, रूप हो, पद हो, प्रतिष्ठा हो, यश, कीर्ति, सभी कुछ उपलब्ध हो सकता है।
जिस तरह से लक्ष्मी जी और गणेश जी अपने अपने क्षेत्रों में अलग-अलग महारत रखते हैं, अगर इन दोनों शक्तियों का आशीर्वाद एक साथ मिल जाए तो हमारी सभी कामनाएं पूरी हो सकती हैं। आप भी धन, यश और वैभव प्राप्त कर सकते हैं। जहां मां लक्ष्मी की पूजा उपासना आपको लक्ष्मीवान बनाती हैं, वहीं बुद्धि प्रदाता विघ्न विनाशक गणेश जी महाराज आपको तीक्ष्ण बुद्धि देते हैं, चतुराई प्रदान करते हैं, ताकि लक्ष्मी जी को चिरकाल तक आप अपने पास रोक सकें, विघ्नों का विनाश कर सकें। अब दीपावली का महापर्व आने वाला है और हर कोई चाहता है कि इस पावन पर्व पर वो माता लक्ष्मी की और भगवान गणपति को प्रसन्न कर ले, अपने जीवन को संवार ले, अपने कष्ट को मिटा करके सौभाग्य जगा सके, अपने दुखों को दूर कर सके और भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति कर सके। आपके लिए ये एक अवसर है दीपावली पर लक्ष्मी विनायक कलश, इसके माध्यम से पूजा करने का, लक्ष्मीवान बनने का। इसमें वो सभी सामग्री है जिससे लक्ष्मी और गणेश महाराज दोनों को ही प्रसन्न किया जा सकता है, चीरकाल तक अपने पास रखा जा सकता है, या ये कहा जाए अपने सौभाग्य को जगाया जा सकता है। चाहे वो यंत्र हो या तो फिर मंत्र हो, चाहे वो प्रतिमा हो या तो फिर माला हो, अनेकों ऐसी चीजें जिनका पूजा में इस्तेमाल होता है। विधि विधान के साथ आपको ये कलश पहुंचाया जाता है। आप भी अपने भाग्य को बदलिए, आह्वान कीजिए सुख समृद्धि और ऐश्वर्य का इस दीपावली के महापर्व पर। और यहीं पर हम चर्चा करेंगे देवी दुर्गा को शक्ति का प्रतीक जो मानी जाती हैं, उनको किस तरीके से हम खुश कर सकते हैं। धार्मिक ग्रंथों के अनुसार साल में 4 नवरात्र आते हैं, 2 गुप्त होती हैं और 2 प्रचलित नवरात्रि मानी जाती हैं। अब ऐसे में वासंती नवरात्रि कहलाती हैं। प्रथम नवरात्रि जो है आषाढ़ शुक्ल में गुप्त नवरात्रि होती है। इस नवरात्र में राशि अनुसार यदि कुछ खास उपाय किए जाएं तो आपकी मनोकामना पूर्ति संभव है। ऐसे में अगर इन 9 दिनों तक अगर कोई व्यक्ति अपनी राशि के अनुसार उपाय करे, मान लीजिए कुंडली का उसको मालूम नहीं, उसको ये मालूम नहीं कि उसकी राशि क्या है, पर अपने नाम के अनुसार, नामाक्षर के अनुसार राशि का फिर भी पता लगाया जा सकता है। कुंडली नहीं तो कम से कम नाम अनुसार तो जरूर होगा। तो ऐसे में अपनी राशि के अनुसार आप क्या करें, शुरुआत करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लोगों को स्कंद माता की पूजा करनी होगी। इसके साथ ही दुर्गा सप्तशती या दुर्गा चालीसा का पाठ करें तो भी आपके लिए बहुत शुभ साबित होगा। फिर वृषभ राशि को माता दुर्गा के महागौरी स्वरूप की पूजा करनी चाहिए है और ललिता सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए। मिथुन राशि के लोगों को नवरात्रि में माता दुर्गा की यंत्र स्थापना करनी चाहिए है और माता ब्रह्मचारिणी की उपासना करनी चाहिए। या ये कहा जाए दुर्गा यंत्र जिसे कहा जाता है, नव दुर्गा यंत्र जिसे कहा जाता है, उसकी भी आप स्थापना कर सकते हैं।
फिर बात आती है कर्क राशि की, तो आप सभी को माता शैलपुत्री की पूजा और लक्ष्मी सहस्र नाम का पाठ करना चाहिए। सिंह राशि वालों को नवरात्रि में माता कुष्मांडा की पूजा करनी चाहिए और इसके साथ ही दुर्गा मंत्रों का जाप भी करें। इससे विशेष फल की प्राप्ति होती है, मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। फिर बात आती है कन्या राशि की, तो आपको माता ब्रह्मचारिणी की उपासना कर लक्ष्मी मंत्र का विधि विधान से जाप करना चाहिए। तुला राशि वालों को माता दुर्गा के महागौरी स्वरूप की पूजा कर साथ ही काली चालीसा का पाठ करना चाहिए, इससे ज्यादा लाभ की प्राप्ति होती है। फिर वृश्चिक राशि वालों को स्कंद माता की पूजा करनी चाहिए और दुर्गा सप्तशती का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से शुभ फलों की प्राप्ति भी होती है, तो वहीं काम में जो अड़चने आ रही हैं वो भी हट जाती हैं। फिर बात आती है नौवीं राशि यानी कि धनु राशि की, तो आप माता चंद्रघंटा की पूजा करें और इसके साथ ही उनके मंत्रों का विधि विधान से जाप भी अवश्य कीजिएगा। मकर राशि वाले नवरात्र में माता कालरात्रि की पूजा और नवार्ण मंत्र का जाप करें और इस राशि वालों के लिए माता कालरात्रि की पूजा करना सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। फिर बात आती है कुंभ राशि वालों की, तो आप माता कालरात्रि की पूजा करेंगे, इसके साथ ही हर रोज देवी कवच का पाठ भी जरूर करेंगे। फिर हो मीन राशि, अंतिम राशि की बात, तो आप सभी माता चंद्रघंटा की उपासना करेंगे और साथ ही बगलामुखी मंत्र का जाप करेंगे। ये सबसे श्रेष्ठ आपके लिए सिद्ध हो सकता है। जीवन में चाहे यश, पद और प्रतिष्ठा हो, कमाई हो, अपने शत्रुओं से रक्षा हो, सभी संभव हो सकते हैं। इसी के साथ में आज के एपिसोड में बस इतना। हमेशा की तरह प्रार्थना आप सभी के लिए यही करता हूं और करता रहूंगा कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।